हाई दोस्तों जल्दी मेरी चानल को सब्सक्राइब कर दो और हाँ बेल बटन दबाना ना भूले बेलकुल फ्री है मेरी जिन्दिगी की ये शाम पांस साल बात लोटी है पता नहीं आज भी मुझे सूरज की कमी क्यों खलती है अपने आप से बात करते हुए अनन्या भोले जा रही थी अनू कहा हूँ भाई हो गई तुम्हारी सजावट अरे वाई यार भाई इस मामले में तो कोई तुम्हें बेट नहीं कर सकता कुंजन ने अपने घर की बालकनी को देख कर गा जो रूम से कनेक थी चार से छे फीट की वो बालकनी अनन्या अतनी देर से फ्लॉवर और लाइटों से सजा रही थी शादी को दो साल हो चुके थे अनन्या कुंजन से प्यार करने लगी थी पर दिल में कहीं न कहीं सूरज के लिए कुछ था जो वो से बया नहीं कर पाई थी नमस्कार दोस्तों मैं अलका ठाकुर स्वागत करती हूँ आपका मेरी चैनल में जहां हम सुनते हैं प्यार भरी कहानिया हमारी यादों की टाइरी से ये कहानी है अनन्या की जो स्वभाव से बहुत इंट्रोवर्ट थी अपनी ही दुनिया थी उसकी और उसके सपनों का राजकुमार था सूरज पर किस्मत ने उसे कुछन के साथ बान दिया था मैडम चले दिनर बना दिया है आपके लिए कुझन ने अनन्या का हाथ पकड़ते हुए बड़े प्यार से कहा अनन्या स्वीट दिश में उनके आगी क्या रखेंगे यार कुझन ने किचन से डानिंग टेबल की तरफ खाना रखते हुए कहा मैंने आईस्क्रीम लाग कर रख दिया आप टेंशन मत लीजी कुझन ने गेट खोला तो सामने सूरज और उसकी वाइफ चवी खड़े थे सूरज ने रेड रोज का बुके कुझन के हाथ में थमा दिया अरे यार इसकी क्या सुरू थी आओ आओ अंदर आओ कैसी हो चवी मैं अच्यू सब डिनर के लिए बैट गए अनन्या कुझन को सर्फ करते वक्ड चवी और सूरज को ही देख रही थी सूरज चवी को बड़ी प्यार से देख रहा था तो सूरज काम कैसा चल रहा है आजकल कुझन ने सूरज से खाना खाते ही पूछा बस बड़िया थोड़े दिन में हम भी निकल रहा है उदैपूर अच्छा क्यों एकदम ऐसे जाना हनीमून पर जा रहे हैं तफ्री मानने चवी अनन्या कुझन और सूरज सब हसने लगते हैं खाना खाकर अनन्या सबको लास्ट में आईस्क्रीम सर्व करने लगती है सूरज की तरफ बढ़ते हाथ उसके जिजक रहे थे अरे भाई अननू सूरज को भी दो आईस्क्रीम जी हाँ सूरज अनन्या कॉलिज फ्रेंड थे बटी फ्रेंड्शिप इतनी अच्छी नहीं थी अनन्या का एक तरफा प्यार सूरज पर सूरज को तो ये सब पता ही नहीं था कि अनन्या उसे प्यार करती है कॉलिज में कोई भी फंक्शन होता था सूरज उसमें टॉपपर होता था कॉलेज का हीरो अनन्या का एक तरफा प्यार अनन्या बहुत शर्मीले सुभाव की थी इसलिए कभी सूरज को अपने दिल की बात तक नहीं कह पाई यहां तक कि कॉलेज में वेलेंटाइन डे के दिन अनन्या हिम्मत करके गई थी एक रेड रोज लेकर सूरज के पास अनुज सूरज का है? वो लाइब्रेरी में है, क्यों क्या हुआ? नहीं, ऐसी उस दिन अनन्या की दिल की धड़कने दोड रही थी सूरज के पास पहुँचते पहुँचते अनन्या ने उस रेड रोस के कई तुकड़े कर दिये थे हाथ में सिर्फ काटों भरी डंडी रह गई थी सूरज के सामने पहुँचते अनन्या कुछ कहती कि उसके आगे एक लड़की कमर घुमाए खड़ी हो गई सूरज फिल यूँ भी माए वलंटाइन सूरज स्माइल के साथ खड़ा हुआ और उस हसीना की कमर में हाथ डाले उसे माँ से लेकर चला गया और अनन्या चुप चाप वही खड़ी रह गई कुछ बोली नहीं पाई अरे कॉलेज के टाइम पर तो भाई साब की कई गर्ल्फरेंड रही है क्यों कुछन ने हसते हुए कहा तो अनन्या अपनी यादों से वापस लोटी वैसे अनन्या तुम भी उसी कॉलेज में थी ना सूरज के साथ अनन्या घबरा गई मैं? हाँ, बट एतनी अच्छी बात नहीं हुई हाँ, अनन्या थी महाँ पर पर भाई सौरी, कॉलेज हम पर मरता होगा पर उस टाइम हम एक लड़की पर मरते थे कुंजन, पता है कौन? सब इत्म शान्त हो गए, सनाटा चागया अनन्या ठहर गई शायद वो अपना नाम सुनना चाहरी थी सूरज के मूझ से अरे, इंग्लिश लिट्रेचर वाली टीचर भाई, क्या होड थी यार और सब हस पड़े, सिवा है अनन्या के चलो भाई, खूब मजाग हो गया, अब चला जाए सूरज ने सोफे से उठते हुए कहा सूरज और छवी, वहाँ से चले गए उनके जाने की बाद, बैडरूम में आकर कुंजन ने अनन्या को पीछे से आकर अपनी बाहों में गिरफसार किया तो अनू, तुमें कभी किसी से प्यार नहीं हुआ गया भाई, इन दो साल की शादी में तो ने हमें कुछ बताया नहीं कभी खेर, कभी ओफिस के काम से मुझे बाहर जाना पड़ता है तो हम इतना टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हैं साथ में अनन्या थोड़ा घब रा गई नहीं, नहीं तो आप ऐसा क्यो बोल रहे हो अरे बाबा, मज़ा कर रहा हूँ आईए बैठते कुणजन, अनन्या बैडरूम में अपने बैड पर बैठे थे कुणजन, अनन्या की गोध में लेट कर उसकी तारिफ किये जा रहा था पताया नो, जब तुम्हें पहली बार देखा था न सोचा था, ये लड़की इतनी शर्मीली है इतना जिजगती है क्या ये मेरे लाइफ पार्टनर बन पाएगी अच्छा, फिर अब क्या लगता है आपको अनन्या ने स्माइल करते हुए कुणजन से पूछा हम, अब You are my world, यार कुणजन के सोने के बाद अनन्याबी तक नहीं सोई थी वो सूरज के बारे में सोचे जा रही थी क्या सच में कभी सूरज को पता नहीं लगा, कि मैंने उसे कितना प्यार किया है अरे उसे चुप चुप कर देखा है हर वेलेंटाइन डे को मैंने उसे रेड रोस भीजा है और अपने सपनों की दुनिया में तो मैंने उसे कितनी बार I love you का है पर मैं ये सब आज क्यों सोच रही है शायद नहीं तब ही तो से मेरा नाम याद नहीं वो नहीं जानता मुझे सुबा के साथ बज़े उटते ही अनन्या कुंजन के लिए कॉफी बनाने लगी Morning, उट जाएए आपकी कॉफी कुंजन ने नेन से उटते हुए अनन्या को गली लगा कर Good morning कहा कुंजन बहुत romantic person था अपनी हर सुबा वो अनन्या को गली लगा कर ही start करता था अच्छा आप जल्दी कीजिए चलिए आपके meeting आज भूल गए क्या ओ शिट, ओ क्योंकि मैं नहाने जा रहा हूँ जल्दी में बिस्तर से उटते हुए कुंजन नहाने चला गया अनन्या ने कुंजन को नाश्ता करवाया और ट्रिफिन देकर उसे ओफिस के लिए बाई कहा कुंजन की जाने के बाद अनन्या सीदा बैट्रूम में गई और अलमीरा की उपर से एक अपनी पुराने अटेची उतारी खाली का लड़ की उसके उपर कपड़ा मारते हुए पुलसाफ की और अंदर से एक डाइरी निकाली यादों की डाइरी खोली तो उसमें कॉलिज ग्रूप की फोटो थी और एक रेड रोस उस फोटो में सब स्माइली फेस लिए खड़े थे अनन्या उस लास्ट दिन भी सूरज को ही देखे जा रही थी इस तस्वीर को देखते हुए अनन्या के फेस पर एक स्माइल थी फोटो देखते हुए अनन्या यही सोच रही थी कुझन और सूरज वाकई बहुत अच्छे दोस्त हैं पर उन दोनों का कोई कंपेरिजन नहीं कुझन कितनी रोमांटिक, साफ दिल के इंसान है और सूरज कहां दिल फे काशिक लगता है पर कुझ तो खास था ना सूरज में तभी तो कॉलिज की सारी लड़किया उस पर मरती थी जिसमें से मैं भी वापस फोटो डायरी में रखकर रटैचियल मीरा के उपर रखती और अनन्या घर के कामों में व्यस्त हो गई तभी डोर बल बजी, गेट खोला तो सामने सूरज था हाई अनन्या, कल मेरी वाच यहां रह गई थी अनन्या एक बल तो सहम गई थी अचानक सूरज को देखकर हाई, कहां रखी थी? वो देखो, वहाँ में सोफे पर बैठा था रात को अनन्या सोफे पर सूरज के घड़ी ढूंडने लगी सोफे की सीट के कौने में उसे सूरज के घड़ी नजर आई मिलगी, यह है क्या? हाँ या, थैंक्स, ओके बाई जाते जाते सूरज के कदम ठहरे वैसे अनन्या सूनो ना गेट बं करते करते अनन्या के हाथ रुके हाँ, बोलो ना सूरज क्या तुम उस लड़की को जानती हो जो मुझे कॉलेज के दिनों में हमेशा एक रेट रोस भिजवाती थी और कई बार तो उसने ग्रेटिंग कार्ट भी बिजवाया मुझे अनन्या चौक गई मैं, नहीं तो क्यों, क्या हुआ नहीं, कुछ नहीं अक्चुली कल हम बात कर रहे थे न उस बारे में तो मुझे सडिनली याद आया कि एक लड़की थी जो मुझे हमेशा वैलेंटाइन डे पर रेड रूस भेजती थी मेरे बार्दे पर ग्रीटिंग कार्ट भेजती थी बुक्के आते थे I don't know, वो अब कहा है, कैसी है लेकिन अगर वो मुझे मिलती न शायद मुझे उससे प्यार हो जाता पर ठीक है यार डेस्टिनी चलो, ओके, बाई अनन्या वहीं खड़ी रह गई जैसे सुरज उसे अभी कहकर गया हूँ कि तुम ही हो वो लड़की जिसे मैं जानता हूँ अनन्या ने गेट बन किया और एक लंबी सास ली तब ही उसका सेल बचने लगा हलो हलो, अनू, क्या हो रहा है कुछ नहीं, आपका इंतिजार अच्छा, बस हम आ जाएंगे शाम को टाइम से तैयार रही है, कैंडर लाइट डिनर पर जा रहे है अनन्या को कुझन से प्यार हो गया था बस सूरज को अपने दिल के बाद बया नहीं कर पाई थी दोस्तो एक तरफा प्यार हर केसी को होता है बस फर्क इतना है, कोई कह जाता है तो कोई बिना कही रह जाता है जैसे अनन्या किस्पत आपको हमेशे वही देती है जो आपके लिए अच्छा होता है जैसे अनन्या के लिए कुंजन इसलिए किस्मस से कभी शिकायत मत कीजिए कैसी लगी है आपको ये प्यारी सी कहानी प्लीज कमेंट कीजिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरी काफी महनत होती है कहानिया लिखने में आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है लेती हूँ विदा इस प्यारी सी कहानी के साथ मिलेंगी एक नहीं कहानी के साथ आप सुन रहे थे प्यार भरे किस से विदल का ठाको टेक केर, थाइंक यू सो माँ